आपके कर्टन्स के सारे प्रॉब्लम सॉल्व होने वाले हैं इस कर्टन सीरीज़ में। आज हम ले रहे हैं कर्टन रॉड स्पेशली, और इसके 5 जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल हैं उसको हम एक एक करके पूछेंगे राजेश जी से। सो राजेश जी, पहला सवाल ये है कि कितने types of curtain rods होते हैं?
अब मेजरली इंडिया में दो टाइप्स के हैं। एक है curtain rod जो रॉड एम्फेसिस करता है, और दूसरा है ट्रैक जो कर्टन ट्रैक है वो।
करेक्ट करेक्ट, यस।
और ट्रैक के अंदर कर्टन अक्सर स्मूथली चलता है। आजकल ट्रेंड में सबसे ज़्यादा कर्टन ट्रैक्स हैं रादर देन रॉड्स।
और curtain rods क्यों कम प्रीफर करने चाहिए किसी को?
कम प्रेफर की बात नहीं है, ट्रैक स्मूथ रहते हैं चलने में। वो आज कंटेम्प्रेरी है, दिखने में अच्छे दिखते हैं, टच उसका फील अच्छा है, ऑपरेशन का फील अच्छा है।
करेक्ट।
उसे निकाल के पर्दे धोना आसान है रादर देन आपके जो रॉड के अंदर पर्दे लगे होते हैं। अगर आई होल अगर आपका रिम लगा हुआ है वो पर्दे के अंदर, तो धोना थोड़ा मशीन में मुश्किल हो जाता है उसमें। या इवन आपके जब जे हुक से वो पर्दों के अंदर जब वो लगा हुआ है तो भी उसे निकाल के एक एक लगाना वो थोड़ा टीडियस काम होता है।
करेक्ट।
कर्टन ट्रैक्स में वो आसान होता है, जे हुक्स कर्टन ट्रैक में ही रहते हैं, सिर्फ आपका वो निकाल के उसे सीधे धोने में दे सकते
पर ट्रैक्स का एक डिसएडवांटेज ये मुझे लग रहा है कि उसको लगाने के लिए एक फ्लैट सरफेस चाहिए मुझे, तो अगर मैं सिर्फ खिड़की के लेवल पे लगाने का कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे कुछ तो सपोर्ट ऊपर तो मिल नहीं रहा है, तो फिर ट्रैक्स कैसे लगाएंगे उस जगह पे?
हैं। वहाँ पे जनरली एक कैंटिलीवर सपोर्ट लेके लगा सकते हैं, लेकिन वो रिकमेंडेड नहीं है। आप सही कह रहे हैं, अगर विंडो की लेंथ बड़ी हो तो सीलिंग से ही ट्रैक लगना या कोई एक फ्लैट सपोर्ट हो ऊपर तो ही ट्रैक लगना बहुत अच्छा रहता है और वो स्मूथ रहता है।
करेक्ट।
इसलिए जनरली आप ट्रेंड में कंटेम्प्रेरी आप देखोगे कि एसी पैनलिंग के नीचे कर्टन ट्रैक लगाते हैं और सोर्स ऑफ कर्टन नहीं दिखाते। आज का ये मतलब ज़्यादा चलने वाला स्टाइल ये हो रहा है कि सोर्स जहाँ रॉड से कहाँ से गिर रहा है पर्दा वो नहीं दिखाना, उसमें ट्रैक सबसे नंबर 1 पे चल रहा है आज।
सो अब बढ़ते हैं सेकंड सवाल की तरफ। curtain rod के बारे में समझ गए, इसको मेजर कैसे करेंगे किसी भी दुकानदार के पास जाने से पहले?
जब भी आप जाएं खरीदने तो पहले तो एक्सेसरीज समझें, पहले तो curtain rod लेना फाइनल करें या ट्रैक लेना फाइनल करें।
जी।
एक बार वो फाइनल हो गया तो उसके बाद अगर हम रॉड एग्जांपल में लेते हैं तो विंडो साइज से कम से कम 6 से 8 इंच बड़ी लें, जो लेंथ ऑफ विंडो है उससे रॉड, ताकि जब आप पूरे पर्दे खोलें तो वो थोड़े से एक कोने में चले जाए पर्दे और थोड़ा सा ही विंडो पे उसका शेड आए या डैप आए, क्योंकि उससे क्या होता है घर आपका बड़ा दिखता है, विंडो साइज बड़ी दिखती है अपने आप, तो that is an advantage.
जी। करेक्ट। जी।
Secondly, बड़ा लेने के वजह से आपको लगाने के लिए सरफेस में, उसकी दीवार में आपको खील मारने के लिए या स्क्रू करने के लिए जगह मिल जाती है। अगर आप कर्टन्स के विंडो के साइज़ का रॉड लेंगे तो फिर वो लगाने के लिए जगह नहीं मिलती।
करेक्ट।
आपके जो बाजू में कर्टन हुक्स रहते हैं जिसमें कर्टन होल्ड होता है, वो वहाँ पे पूरी तरह कर्टन पहुँचता नहीं है, तो फिर थोड़ी सी विंडो के बाजू की जगह रह जाती है, तो वहाँ से रोशनी आती रहती है। तो इसीलिए ये पक्का करें कि curtain rod लेते समय विंडो के साइज़ से दोनों तरफ 6 से 8 इंच बड़ी विंडो लें।
करेक्ट है।
अगर विंडो 7 से 8 फुट से बड़ी लेंथ में है तो उसे बीच-बीच में एंगल सपोर्टर्स लें जो जे शेप के होते हैं, जो कि बीच-बीच में कर्टन को कम से कम एक जगह सेंटर में तो सपोर्ट दें ताकि वो सैग ना करे।
ताकि वो सैग ना करे। जी, ये दोनों ही केसेस में एप्लीकेबल है, ट्रैक्स में भी और कर्टन रॉड्स में भी।
सही है, दोनों जगह पे एप्लीकेबल है। It's preferable tracks में तो आप कम से कम 8-8 इंच तो बड़ा लें ट्रैक जो आपकी विंडो साइज़ है उससे।
सो अगर मेरा विंडो पूरा वॉल टू वॉल है, यानी मेरे साइड में वॉल्स नहीं बचती हैं, तो क्या सिनेरियो होगा?
प्रवीण जी, अक्सर ये बहुत रेयर है कि पूरी बड़ी विंडो हो, और अगर हो तो आपको उस विंडो के पूरे साइज़ का ही curtain rod लेना पड़ेगा और जो साइड ब्रैकेट्स है वो साइड पे लगा के और मजबूती आती है उस कर्टन में, उस चीज़ में।
जी,
अगर आप उसमें ट्रैक्स ले रहे हैं तो फिर भी आपको फुल साइज़ लेना ही है।
किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हाँ, तो साइज़ तो सेम एज विंडो साइज़ होगा।
यस, करेक्ट। अब आते हैं तीसरे सवाल पे, जो कि है कि कहाँ पे लगाना है एग्जैक्टली ये ट्रैक या फिर रॉड।
प्रवीण, कैसा है कि आप पहले डिसाइड कीजिए कि आपको पर्दे का जो फॉल है, डैप बोलते हैं, वो कैसे रखना है। मतलब वो आपको नीचे तक लेना है, ऊपर लेना है, वो सारा डिसाइड करना है। जनरली रिकमेंडेड ऐसा है कि कम से कम फ्लोर से आप आधा एक इंच ऊपर रखिए या स्कर्टिंग हाइट रखिए ताकि साफ़ सफाई आसान हो।
करेक्ट,
कभी-कभी लग्जरियस फील के लिए कई लोग फ्लोर जो उसका फॉल है वो नीचे तक देते हैं, तो उस हिसाब से आपको curtain rod का हाइट डिसाइड करना है।
बराबर।
दूसरी बात ऐसा है कि सीलिंग और खिड़की के बीच में अक्सर 2 फीट्स के आसपास का डिस्टेंस होता है, तो उसके सेंटर में भी आप लगा सकते हैं या खिड़की से कम से कम 4 से 6 इंच ऊपर तो curtain rod लगाइए ताकि बड़ी दिखे खिड़की। और अगर आपने फॉल सीलिंग किया है या पैनलिंग किया है, एसी पैनलिंग किया है, तो सोर्स नहीं दिखाना है, तो ऐसा लगना चाहिए कि ऊपर से ही कर्टन, मतलब सीलिंग से भी आप curtain rod या ट्रैक लगा सकते हैं ताकि पूरा बड़ा विंडो दिखे और वो बहुत एक अलग लग्जरियस वाइब भी देता है और आपकी खिड़की भी बहुत बड़ी दिखती है।
जी। सो कर्टन जो ट्रैक है वो ट्रैक को बिना हम सॉलिड सरफेस, हॉरिजॉन्टल सरफेस के लगा नहीं सकते हैं, तो ऐसे केसेस में क्या उपाय करने चाहिए?
प्रवीण, कैसा है, जहाँ ट्रैक की बात आती है तो ट्रैक या तो आप सीलिंग में लगा लीजिए पूरा, तो सीलिंग स्लैब पे आप लगा सकते हैं, स्लैब पे अच्छी तरह स्क्रू भी हो जाएगा, तो उससे क्या कर्टन का फॉल पूरा दिखेगा, बड़ी खिड़की दिखेगी, घर भी ये लग्जरियस दिखेगा।
स्लैब पे। जी। करेक्ट।
अगर आपने एसी लगाया है खिड़की के ऊपर तो कर्टन लगाएंगे तो एसी की हवा ढक जाएगी, तो एसी आप बाहर लीजिए पैनलिंग करके, ताकि उसकी पाइप को भी छुपाया जा सके, और एसी के पैनलिंग के नीचे जो फ्लैट सरफेस मिलता है उसे थोड़ा सा कंसील कर दीजिए, एक 3-1 इंच, 2-2.5 इंच, और उस सही है, और सोर्स ना दिखे ट्रैक का, और ट्रैक को उसके अंदर स्क्रू कर दीजिए और वहाँ से फॉल आने दीजिए पर्दे का।
जी। करेक्ट, ताकि ट्रैक ना दिखे। जी। ग्रेट। चौथा सवाल ऐसा है कि अगर ये सब चीज़ पूरी हो चुकी है और मुझे अपना कर्टन ट्रैक इंस्टॉल करना है तो कैसे करेंगे?
देखो, दो चीज़ें जैसे बोला, ट्रैक इंस्टॉल करने के लिए आपको फ्लैट सरफेस लगेगा, तो उसके कुछ क्लिप्स आते हैं, क्लैम्प्स आते हैं, जो पहले आप सीलिंग को या जो भी आपकी पैनलिंग की फ्लैट सरफेस होगी उसको स्क्रू कर देंगे।
जी। यस। जी।
आप आपके कर्टन का टोटल साइज़ डिसाइड कर लेंगे, उस साइज़ में ट्रैक को कट कर लेंगे और फिर उसके एंड कैप्स आते हैं वो लगा देंगे ट्रैक को, और सिर्फ पुश करेंगे तो क्लैम्प के अंदर वो ट्रैक पकड़ लेते हैं।
पकड़ लेगा।
तो बहुत आसान है कर्टन ट्रैक्स इंस्टॉल करना। और उसके अंदर जो जे हुक रहते हैं वो इस शेप के रहते हैं कि उसके अंदर वो ढंग से स्मूथली जा सकें। वो जब एंड कैप लगाते हैं आपके ट्रैक का, उसके पहले सारे जे हुक उसके अंदर डाल दिए जाते हैं और फिर उसके बाद कर्टन आराम से उसमें उसके वेलक्रो में आराम से उसके हुक्स में लगा सकते हैं।
जी। यस।
तो ये हुआ ट्रैक की बात।
करेक्ट। जी जी।
अगर आपको रॉड लगाना है और छोटी खिड़की है तो दो साइड में उसके ब्रैकेट्स आते हैं, साइड ब्रैकेट्स आते हैं। कभी कभार एक बाजू में दीवार आ जाए तो दीवार पे साइड ब्रैकेट आता है, जो सबसे दीवार के ऊपर जो स्क्रू होता है वो ब्रैकेट आता है जो सबसे मजबूती से पकड़ता है।
मजबूती है। यस।
और अगर दूसरी बाजू में दीवार नहीं हो, दीवार बहुत दूर हो एंड दीवार, और खिड़की आधे में हो, तो वहाँ से एक कैंटिलीवर्ड ब्रैकेट भी आता है जो कि आगे आके प्रोट्रूड होके वो ब्रैकेट बनता है, तो उसको भी आप स्क्रू कर ही सकते हैं।
करेक्ट।
और जहाँ दोनों तरफ एंड दीवार नहीं हो, बीच में खिड़की हो, वहाँ पे भी दो साइड ब्रैकेट्स आते हैं। ये ब्रैकेट्स हम दीवार को स्क्रू करते हैं और उस साइज़ की फिर स्क्रू करने के बाद आप रॉड को कट करते हैं साइज़ देख के, और फिर उसकी चूड़ी से उसे उसके बंद करते हैं।
जी। जी।
चूड़ी को क्या बोल सकते हैं और थ्रेड्स, हाँ।
थ्रेड्स।
फिर उसके थ्रेड्स का मेजरमेंट आपको मिल जाता है एक बार दो ब्रैकेट्स लग गए तो, और फिर उसे हम थ्रेड कर सकते हैं। अगर ये रॉड 7-8 फुट से लंबी हो विंडो आपकी, या आपका आपने डिसाइड किया कर्टन बड़ी लगाएं, तो बीच में आप सपोर्टर लगा दें।
कम से कम सेंटर में एक सपोर्टर लगा दे ताकि वेट से वो सैग ना हो।
ये सपोर्टर कैसा होगा, मतलब जो साइड में लगा है वही एक जे हुक बीच में भी लगे देंगे या फिर कैसे?
जी हाँ, जो साइड में जो सपोर्टर्स लगते हैं वैसे ही एक सेंटर में दे सकते हैं। अगर आप 7-8 फुट से भी लंबी विंडो है, 10 फुट है, तो 2 देने पड़ सकते हैं आपको।
ओके, तो उन सपोर्टर से तो फिर पर्दे पूरी तरह से बंद नहीं होंगे।
जनरली पर्दे हम सेंटर में लेके देखते हैं और उस सपोर्टर का हार्डली 3-4 mm का थिकनेस रहता है स्टील का, तो उतना तो पर्दे का प्लेट्स और फॉल ही कवर कर देता
करेक्ट, बराबर। ओके, अब आते हैं आखिरी सवाल पे। अल्टीमेटली पर्दे लगा रहे हैं तो उसका रॉड में भी लुक्स हम ज़रूर देखते हैं, तो डिज़ाइंस क्या क्या अवेलेबल हैं दोनों ही केसेस में?
है। देखिए, ट्रैक में तो design एज सच कुछ फैक्टर नहीं होता, वो एक PVC UPVC material है। कभी कभार वो मेटल मटेरियल है जिसे पाउडर कोट किया जा सकता है, लेकिन UPVC ज़्यादा रिकमेंडेड है क्योंकि वो लास्ट लॉन्गिंग है और उसमें जो मूवमेंट है वो बहुत स्मूथ है।
जी, Yes correct,
और उसमें एक ही चीज़ है कि आप उसे UPVC में कस्टमाइजली टर्न भी कर सकते हैं। उसे आप कोई जैसे हॉस्पिटल्स में यूज़ होता है, आप टर्न करके पर्दे कंपार्टमेंट्स बना लेते हैं पेशेंट को देखने के लिए, वो आप हो कर सकते हैं उसमें।
यस करेक्ट, जी जी,
दूसरा, जो रॉड्स हैं उसमें जनरली आपको मिलते हैं पाउडर कोटेड MS rods, जो या तो कॉरुगेटेड या तो प्लेन रहते हैं।
ओके, जी
पाउडर कोटेड में कई तरीके के पाउडर कोटिंग होता है, लगभग 8-10 कलर्स हैं, चॉकलेट कलर, गोल्डन, ब्रॉन्ज और बाकी ब्लैक, ऑफ वाइट, ऐसे बहुत सारे कलर्स होते हैं।
जी,
इसके अलावा स्टील रॉड्स आते हैं जो कि मैं सबसे ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, क्योंकि पाउडर कोटिंग क्या है, ट्रैक घूमने से थोड़ी निकल सकती है, उसको थोड़ा सा करोजन भी पकड़ सकता है।
करेक्ट
जो कर्टन रॉड के स्टील में फिनियल्स हैं वो भी आप स्टील के लगा सकते हैं। जो पाउडर कोटेड है उनमें फिनियल्स उसी शेप के, उसी शेड के पाउडर कोटेड में ही आते हैं, जिनकी पाउडर कोटिंग निकल सकती है।
करेक्ट।
तो रिकमेंडेड तो स्टील के फिनियल्स या स्टील की रॉड्स ही हैं जो कंटेम्प्रेरी भी दिखती है और एवर लास्टिंग फैशन में भी चलती रहती है। स्टील कभी पुराना नहीं होता।
और स्टील शायद सैग भी कम करेगा एल्यूमिनियम और बाकी के कंपैरिजन से।
जी हाँ, उसकी मजबूती भी बहुत अच्छी रहती है क्योंकि उसका ग्रेड भी बहुत हाई रहता है रादर देन MS के कर्टन रॉड से।
सो आज हमने डिस्कस किए 5 सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल curtain rods के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे top 5 questions of curtains. So stay tuned और ये वीडियो आपको दिखेगा एंड स्क्रीन में।